अब हाँ ठीक हाँ बेटर।
अब ठीक है?
आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, रतन लाल बोल रहा हूँ। शाम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और पेश है अंबेडकर नामा। आप जानते हैं कि अंबेडकर नामा कोई कथा कहानी पे आधारित नहीं है, ये प्राइमरी सोर्स के रीडिंग पे आधारित है। और साथ साथ जो ऐसे हमारे मित्र हैं, जो बहुजन नायक नायिका हैं, उनके इतिहास के साथ साथ जो वर्तमान में अपने क्षेत्र में कीर्तिमान स्थापित कर रहे हैं, उनसे मिलवाना भी एक ज़िम्मेदारी है अम्बेडकर नामा की। और इसी प्रोग्राम के तहत आज मैं आपको मिलवाने जा रहा हूँ डॉक्टर कौशल पवार। बहुत चर्चित लेखिका है, एकेडमिशियन है, एक्टिविस्ट है और शायद आज उनका मैं प्रोग्राम करूँगा तो मेरा भी दो चार फॉलोइंग और बढ़ जाएगा, क्योंकि हाँ क्योंकि वो स्टार हैं और मैं एक्टिविस्ट हूँ। तो स्टार और एक्टिविस्ट का जो अंतर है आप समझ सकते हैं कि उनका इंटरव्यू करके वो मेरा थोड़ा कद बढ़ेगा, दो चार फॉलोइंग भी बढ़ेंगे। कौशल जी, स्वागत है आपका अम्बेडकर नामा में।
Thank you sir, thank you so much sir. Lal की क्लास में मैं आई, मुझे इसके लिए बहुत आ, मैं मेरे पास शब्द नहीं है आ, कुछ भी कहने के लिए, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी कि आपके सामने बोलना मेरे लिए कितना मुश्किल हो रहा है ये शायद आप समझ नहीं पा रहे। मतलब स्टार तो आपने कह दिया कहने के लिए, लेकिन मुझे मैं जानती हूँ कि लाल की क्लास में आना अपने आप में कितनी बड़ी उपलब्धि और अपने आप में कितने बड़ी एक एक तरह से ये मानिए कि अपॉर्चुनिटी मुझे मिल रही है।
अरे
Thank you so much Ambedkar Nama को। Thank you.
थोड़ा सा आप पीछे होइए कि तो आपका चेहरा पूरा जो है ना, थोड़ा थोड़ा हाँ चेहरा पूरा आना चाहिए। हाँ यस। और लाल वो देखती हैं अम्बेडकर नामा कभी कभी?
जी बिल्कुल, मैं मैं अब अम्बेडकर नामा जब आपने प्रोफेसर रतनलाल जी ने शुरू किया था, मैं तब से उनकी दर्शका हूँ और लगातार कोई भी शायद एक एक भी ऐसा एपिसोड नहीं गया होगा जो मैंने अकबरनामा का ना देखा हो। तो इसलिए मैंने ये सिर्फ कहने भर के लिए नहीं कहा कि लाल की क्लास में आना कोई इतना आसान नहीं है, बल्कि सच में आपके जो विषय वस्तु रहती है और जिस तरीके से आपने एक बहुजन आंदोलन में अम्बेडकर नामा की, की, के तहत क्रांति की है, वो अपने आप में बेजोड़ है। अभी पिछले दिनों मुझे हल्द्वानी जाने का मौका मिला था, कंवल भारती जी से मेरी बात हो रही थी, उन्होंने भी यही कहा कि अम्बेडकर नामा एक ऐसा मतलब चैनल है जो बाबा साहब अम्बेडकर के विचारों को जिस तरीके से रख रहा है, हम जो ये बहुजन आंदोलन जो मानना शुरू कर दिए हैं बाबा साहब अम्बेडकर को जानने की बजाय, तो अगर आपको जानना हो तो आप अम्बेडकर नामा देखिए।
ओ शुक्रिया, थैंक you.
हाँ, thank you sir.
कौशल जी के बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन मैं दे देता हूँ।
जी।
कौशल जी डॉक्टर कौशल पवार हरियाणा के रहने वाली हैं और बहुत ही मॉडेस्ट फैमिली से आई हैं। माता पिता एक तरह से समझिए मजदूरी करके उन्होंने इनको पढ़ाया, जेएनयू तक पढ़ी हैं, पीएचडी की हैं, एसोसिएट प्रोफेसर हैं मोतीलाल नेहरू कॉलेज में। कई मस, मसलों पर आप लगातार, कौशल जी थोड़ा आपका चेहरा पूरा फ्रेम से थोड़ा कट रहा है और थोड़ा सा आगे आगे आइए, पूरा चेहरा आना चाहिए।
अ, जी, अब ठीक है शायद।
हाँ शायद अब ठीक है। और मेरा बेटा मुझे असिस्ट करता है ईशान, और मैं भी टेक से भी नहीं हूँ।
जी।
हाँ हाँ तो ठीक है, अब आ रहा है।
जी।
तो कौशल जी पढ़ाती हैं मोतीलाल कॉलेज में और एक्टिविस्ट हैं, कई किताबें लिख चुकी हैं, संपादित कर चुकी हैं। एक किताब पे अभी उनका काम चल रहा है। मुझे लगता है कि ये खूब विदेश में जाके लेक्चर दिए, मुझे लगता है सिक्सटी थ्री साठ से ज्यादा लेक्चर आपने दी है, तीस से ज्यादा आपने रिसर्च पेपर आपने पढ़े हैं दुनिया के तमाम विश्वविद्यालयों में। मैं नाम नहीं लूंगा, कौशल जी ही बताएंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। हार्वर्ड से लेके और तमाम कोलंबिया और लंदन, कनाडा, मुझे खुशी होती है।
जी।
मैंने हर समय आपको बधाई दी है और मुझे कभी, मैं कई बार देखता हूँ सोशल मीडिया पे आपको लेके लोगों को जलन होती है, और जिसको जलन होगी वो कैसे अम्बेडकरवाद पढ़ेगा।
जी।
मैं तो कहता हूँ जिंदगी में मैं विदेश नहीं जाऊं, लेकिन 500 लोग हमने क्रिएट कर दिए जो दुनिया भर में जाके अगर लेक्चर दे रहे हैं ना, तो मेरा यही सबसे बड़ा जो है ना अचीवमेंट होगा लाइफ का। हम्म, आप जाती हैं, मुझे अच्छा लगता है। और संस्कृत पढ़ाती हैं आप, और संस्कृत में खास तौर से शूद्र और महिला पे इनका स्पेशलाइजेशन है।
जी।
बहुत कुछ है। आमिर खान के साथ टीवी शो में आई थी, शो का नाम मुझे भूल गया, मैंने देखा था शो वो, और बढ़िया भाषण देती हैं।
सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते।
आज उन्हीं का भाषण पाएंगे। इस प्राइमरी इंट्रोडक्शन के बाद मैं सीधे कौशल पंवार के पास आपको लिए चलता हूँ। कौशल, कैसी हैं आप?
जी, मैं बहुत अच्छी हूँ। जैसे कि आपने अपने मेरे परिचय में बताया, मैं संस्कृत पढ़ाती हूँ और संस्कृत की विद्यार्थी हूँ। एक तरह से रिसर्च स्कॉलर आप मुझे कह सकते हैं, जिसके तहत मैं University of British Columbia World Sanskrit Conferences का जो हमारे पूरा मतलब एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है संस्कृत के गढ़ में, वहां पर जाके मैंने panelist as a panelist lecture दिया है। और इसका श्रेय मैं बाबा साहब अम्बेडकर और सबसे पहले आ, मेरी माँ को और मेरे चाचा को दूंगी, जिन्होंने मुझे अक्षर ज्ञान दिया। और बाबा साहब अम्बेडकर की बदौलत मैं तमाम जी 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 हाँ, चाचा की बदौलत तमाम दुनिया में जाने का अवसर मिला।
चाचा पिताजी, चाचा मतलब पिताजी। हाँ।
और एक तरह से ये कही है कि ये जाना भर नहीं है, मतलब हम, आप याद कीजिए बाबा साहब अम्बेडकर को क्या कहा करते थे और गांधी जी क्या कहते थे। गांधी जी हमेशा जो ताना देते थे बाबा साहब को, मैंने पढ़ा है और सुना भी है बहुत सारे आप जैसे वक्ताओं से कि गांधी जी हमेशा सूट बूट को देख के बाबा साहब अंबेडकर का तो वो कटाक्ष करते थे कि ये दलितों का मसीहा कैसे हो सकता है। ठीक उसी तरह मेरी भी हालत लगभग वही है। जब इवन हमारा, क्योंकि हमारा हमारा छोटी सोच है असल में ना, छोटी सोच भी नहीं कहूँगी, अवसर हम लोगों को कम मिल पाते हैं, तो हम आपस में फिर जेलसी खेल लेते हैं और कुछ नहीं कर सकते। हम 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 बस इतना ही कर सकते हैं, इससे ज्यादा और कुछ नहीं करते। लेकिन मुझे उसमें भी खुशी मिलती है, मुझे उसमें भी खुशी मिलती है।
मैंने आपदा करनामा चलाया, आपदा में अवसर मैंने चलाया ना, घर बैठे बैठे मोबाइल बात
जी। बिल्कुल, बिल्कुल ऐसे ही एकदम एक्यूरेट। लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगी कि हमारे लोगों को रिस्क करनी चाहिए, जलने के साथ साथ जल भी लेना चाहिए थोड़ा बहुत, लेकिन रिस्क करने की जरूरत है। आप ये देखिए, आप अगर हम यूँ कहें, last last point last point मैं रखना जरूर चाहूंगी कि जब सत्यमेव जयते में मेरा एपिसोड कास्ट उस पे आया इशू पे, तो तमाम लोगों ने जहां सराहा, ठीक उसी के पैरेलल में लगभग लोगों ने आलोचना भी की।
अब छोड़ते बात पे आते काम
वो इस रूप में कुछ लोगों की, जो मैंने कहा ना, अपने लोगों में भी कुछ लोगों की थोड़ी छोटी सोच है, उन्होंने ये कहा कि ग्लैमर की दुनिया से आई है ना, इसलिए इसका चेहरा आमिर खान को पसंद आया। मतलब उनको ये नहीं समझ आया कि उसमें आमिर खान के एपिसोड में क्या कहा गया था, कैसे पूरा एक भूचाल आया, कैसे ठहरे हुए पानी में एक तरह से कंकड़ फेंकने का काम मैंने किया, वो नजर नहीं आया उनको, बस चेहरा नजर आया। हालांकि माशाअल्लाह मुझे अच्छा लगेगा कोई अगर मेरी कोई तारीफ करता है कि आप चेहरा आपका अच्छा है, तो खुश होने में क्या दिक्कत है, खुश होने में तो कुछ भी नहीं जाता। आज महंगाई में सारी चीजें महंगी मिलती हैं, एक ही चीज तो बची है, वो है खुशी, उसको तो कम से कम आप ठीक से बांट लीजिए। जी।
मैं जा रहा हूँ मुंबई फ़िल्म में काम करने।
जी। जी।
मेरा भी ठीक ठाक है।
जी।
नहीं है?
ठीक है, बिल्कुल सही है। ये भी जरूरत है, ये भी जरूरत है।
हैं? हाँ, मैं जा रहा हूँ मुंबई और अब मैं फ़िल्म में काम करूँगा, एक्टिंग भी करूँगा और भी करूँगा।
जी जी, बहुत अच्छा।
एनीवेज खैर उसको छोड़ते हैं।
मेरी अग्रिम अग्रिम शुभकामनाएं।
कौशल काम की बात पे आते हैं, काम की बात पे आते हैं सीधा।
जी।
आप संस्कृत के और आप एक यूट्यूब चैनल भी चलाती हैं, स्वच्छकार समाज की आवाज।
जी बिल्कुल। जी जी।
हमने देखा है कि ये एपिसोड।
जी जी। जी जी।
मैं सीधा तीखे सवाल से शुरू करता हूँ, तीखे सवाल और एकेडमिक वाल्मीकि रामायण, वाल्मीकि रामायण, उसके आपकी क्या प्रतिक्रिया, आपने क्या पढ़ा है हमारे दोस्तों को बताइए।
हम्म। जी बिल्कुल। हम्म।
एकेडमिक सवाल है सीधा, नो पॉलिटिकल क्वेश्चन।
ओके सर मैं ये कहना चाहूंगी कि देखिए, जब हम संस्कृत की वाल्मीकि, इसको आप एकेडमिक के साथ साथ मैं थोड़ा इसको सोसाइटी से भी जोड़ के आपको आपके सामने रखना चाहूंगी।
जी।
एकेडमिक से आने से पहले एक बिल्कुल एकदम जीता जागता मैं उदाहरण लूंगी। आप पंचकुइया मंदिर जाइए, पंचकुइया में वाल्मीकि मंदिर है, बड़ी सी तस्वीर लगी हुई है उसमें महर्षि वाल्मीकि की, और नीचे लाइन लिखी हुई है, रघुकुल रीत सदा चले आई, प्राण जाए पर वचन न जाए, राइट। लेकिन विडंबना देखिए कि ये संस्कृत की लाइनें नहीं है, जबकि वाल्मीकि ने जो रामायण लिखा है वो संस्कृत में लिखा हुआ।
हम्म। हम्म। एक बार कर दीजिए, रिपीट कर दीजिए, एक बार रिपीट कर दीजिए, एक बार रिपीट कर दीजिए।
मैं ये कहना चाह रही हूँ, पंचकुइया पंचकुइया के मंदिर में अगर आप जाएँ तो वहाँ आपको महर्षि वाल्मीकि के नीचे एक लाइन, दो लाइन लिखी मिलेगी, रघुकुल रीत सदा चले आई, प्राण जाए पर वचन न जाए।
जी।
आप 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 भी एकेडमिशियन है, मैं भी एकेडमिशियन हूँ, हम समझ सकते हैं कि ये भाषा, ये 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 जो शब्द हैं ये संस्कृत के नहीं है।
हम्म।
मैं इसको बिल्कुल एकदम अच्छे से जान सकती हूँ कि संस्कृत के नहीं है, जबकि जबकि संस्कृत में लिखी गई है रामायण, राइट।
हम्म। राइट।
जब रामायण संस्कृत में लिखी गई है, उसकी कोटेशन आप नीचे वाल्मीकि के नीचे अवधी भाषा में लिखे हुए गोस्वामी तुलसीदास के शब्दों को आप वहां ले रहे हैं।
हम्म हम्म।
मैं आपको जहां पहुंचाना चाह रही हूँ आपके दर्शकों को, वहां पहुंचिए।
हम्म।
मैं ये कहना चाहती हूँ, तस्वीर वाल्मीकि ऋषि की है, जो शब्द लिखे हुए हैं उसके नीचे वो गोस्वामी तुलसीदास के रामचरित मानस के अवधि भाषा के हैं, ठीक है। वो समाज, मेरा समाज, बल्कि मैं सीधे, मुझे इसमें कहने में कोई गुरज नहीं है, सारे के सारे वाल्मीकि समाज वाल्मीकि ऋषि को मानते हैं।
राइट।
लेकिन कभी भी कोई इस पर सवाल उठाना उचित नहीं समझता कि अगर ये वाल्मीकि ऋषि वाल्मीकियों का है तो इसकी कोटेशन के नीचे संस्कृत के शब्द क्यों नहीं है, और अगर संस्कृत का नहीं, मतलब अगर ये वाल्मीकियों का नहीं है तो ये पंचकुइया में फिर कर क्या रहा है।
राइट।
ये बड़ी बड़े ऐतिहासिक विडंबना है।
हम्म।
अब इतिहास में आ, साहित्य में आइए। साहित्य आप सब जानते हैं कि रामायण कोई एक अंक एक संस्करण तो हमारे सामने नहीं है। हर रामायण के कम से कम हजारों संस्करण आ चुके हैं, जो इंडोनेशिया में भी मिलते हैं, तमाम विदेशी मूल में भी हमें रामायण के अंश दिखाई देते हैं, जहां सीता और राम का भी रिलेशन जो है कई कंट्री में कुछ और दिखता है।
हम्म।
हमारे यहाँ अवधारणा जो है वो पति पत्नी की है, कईयों में बहन का है, कईयों में कुछ और, कईयों में कुछ और। मैं इस पे नहीं जाना चाहती, मैं बस इतना कहना चाहती हूँ कि इतना उलझा हुआ सवाल सवाल है आज भी संस्कृत जगत में। जब हम संस्कृत साहित्य में संस्कृत के रामायण को उठा के देखें तो उनका जो परिचय है वो प्राचेतस ऋषि के दसवें पुत्र के रूप में है, ठीक है, जो वाल्मीकि कम से कम नहीं है।
हम्म।
जो समाज की बात कर रहे हैं आप, जो समुदाय की बात कर रहे हैं, या सीधा शब्दों में अगर कहूँ, माफ करेंगे मुझे दर्शक, कि जो वाल्मीकि जाति का नहीं है, ठीक है।
हम्म।
लेकिन जो तमाम जो मंदिर है,
और मुझे मुझे कहने में भी प्रॉब्लम है उसका एक मुझे जो है ना दूसरा तरह का प्रॉब्लम।
जी
जी हाँ, एनीवेज हाँ।
जी जी, मैं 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 अपनी बात पूरी कर लेती हूँ। मैं यह कहना ये चाह रही हूँ कि अगर वाल्मीकि ऋषि ब्राह्मण है तो उसको ब्राह्मणों के मंदिरों में क्यों दिखाई नहीं देते?
हम्म।
आप देख लीजिए तमाम, आप तिरुपति के मंदिर चले जाइए, आप उड़ीसा के भुवनेश्वर मंदिर चले जाइए, आप तमाम पीठों में चले जाइए, कहीं आपको कोई तस्वीर नजर नहीं आएगी।
हम्म।
लेकिन दूसरी तरफ आ जाइए, अब जहां जहां वाल्मीकि ऋषि के मंदिर है वहां तमाम दूसरी तस्वीरें भी आपको नजर आएंगी। और वो वाल्मीकि का मंदिर विशेष जाति के मंदिरों, विशेष जाति के बीच में या विशेष जाति के द्वारा बनाया गया मंदिर मिलेगा।
हाँ।
तो ये मतलब इतिहास हमें कुछ और बता रहा है। जो जो सामाजिक बुनतर है वाल्मीकि समुदाय की, वो एक तरह से उसको कुछ और बता रहा है। लास्ट में एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको छोड़ के आपके दर्शकों के लिए भी सवाल मैं छोड़ रही हूँ, वो ये कि वाल्मीकि जयंती पे आ जाइए। तमाम वाल्मीकि जाति के लोग वाल्मीकि जयंती मनाते हैं, राइट? लेकिन आपने कभी देखा ऊँची जाति का आदमी वाल्मीकि जयंती मनाता हो? कोई नहीं मनाता। क्यों? वो रामायण की चर्चा करते हैं। आप अभी आज से शुरू हो रहा है स्टार प्लस पे, जब जब कोरोना बढ़ जाता है तो रामायण शुरू कर देते हैं, महाभारत शुरू कर देते हैं। आप उसमें देखिए, उसमें देख लीजिए आप, वहाँ आपको रामायण, आपको रामायण तो पवित्र ग्रंथ नजर आएगा, लेकिन जो उसका रचयिता है उसके ऊपर कभी संस्कृत जगत में बातचीत नहीं होती।
<laughs>
मैं एक एज ए संस्कृत स्कॉलर मैं आपको ये बता रही हूँ कि रामायण के ऊपर रहता है, ऋषि के ऊपर नहीं रहता।
आप ये मानते हैं कि रामायण का रचयिता है?
हाँ जी,
नहीं नहीं आ, आप आप ये मानते हैं कि वाल्मीकि रामायण का रचयिता है?
देखिए मैंने पहले ही जो शुरुआत की थी, मैंने ये कहा था कि संस्करण बहुत सारे आ चुके हैं। आप पेरियार की सच्ची रामायण भी हमारे सामने है, इंडोनेशिया की रामायण, श्रीलंका की भी रामायण हमारे सामने है।
वाल्मीकि रामायण तो मैं उसका आइए आप 400 संस्करण की बात छोड़ दीजिए।
हम्म। जी,
क्या रामायण के रचयिता वाल्मीकि हैं?
बिल्कुल है, मेरे हिसाब से है, मैंने जितना संस्कृत जगत को पढ़ा है, बिल्कुल
अच्छा है। उनका कोई डेट ऑफ़ बर्थ होगा, कोई बर्थ प्लेस होगा और, और वाल्मीकि अगर रामायण के रचयिता हैं एक मिनट तो क्या उन्होंने वर्ण व्यवस्था के खिलाफ कोई बात बोली उसमें या वर्ण व्यवस्था को उन्होंने प्रोटेक्ट किया?
जी। देखिए, रामायण में वर्ण व्यवस्था का समर्थक, रामायण वर्ण व्यवस्था का समर्थक है, विरोध करने का तो सवाल ही नहीं है, छोड़ दीजिए आप विरोध करने का तो, ठीक है, बिल्कुल एकदम।
अभी ये बात इसलिए कह रहा हूँ। हाँ। ठीक ठीक है।
इवन जो जो उसका करेक्टर है, मेन करेक्टर है राम, उसने तो हमेशा से ही चातुर्वर्ण व्यवस्था की पूरी की पूरी योजना बना के रखी है। अब जो जो एक तरह से शंभुक वध का जो, हालाँकि उस रामायण में नहीं आता जिस रामायण की मैं बात कर रही हूँ, दूसरे रामायण के अंकों में आता है, कुछ कुछ अंकों में रामायण में शंभुक वध का जिक्र आता है, कुछ में नहीं आता। लेकिन ओवरऑल अगर मोटा मोटा विश्लेषण सामने रख दिया जाए, as being a research scholar, research अगर उस पर करनी शुरू कर दी जाए और तमाम संस्करण रखे, तो ये निकल के आता है कि शंभुक के वध जो किया गया व्यवस्था के तहत किया गया था, वर्ण व्यवस्था को बनाए रखने के लिए किया गया था। वहां रचयिता जो है या वहां लेखक जो है रामायण का, वो कहीं भी ना तो स्त्री के उत्थान की बात करता है और ना ही आ, आ, जो गरीब जाति से आया हुआ कोई भी व्यक्ति है उसके उत्थान की बात करता है। ये बिल्कुल एकदम क्लियर है। हाँ, लेकिन अगर रामायण, मैंने मैंने पहले ही बताया कि जो रचयिता है वाल्मीकि, रामायण में जो परिचय आता है वो प्राचेतस का पुत्र आता है दसवां, लेकिन ये इतिहास की ही विडंबना कहेंगे हम।
वो, वो, वो ब्राह्मण है?
जी, संस्कृत संस्कृत की रामायण जो है वो ब्राह्मण की ही लिखी हुई है।
वाल्मीकि हाँ ये बात सीधा एकदम टू द पॉइंट होनी चाहिए।
बिल्कुल जी।
और मुझे लगता है इतिहास छात्र होने
नहीं, लेकिन मैंने इसमें दोनों पक्ष, मैंने इसमें दोनों पक्ष आपके सामने रख दिए।
जी।
जी।
और चलिए खैर एनीवेज आगे आता हूँ। अभी आप स्वच्छकार समाज चैनल चला रही हैं, लगातार लोगों से बात कर रही हैं, हमने कई एपिसोड देखा है, थोड़ा सा हैं?
स्वच्छकार समाज की आवाज। जी। स्वच्छकार समाज की आवाज।
स्वच्छकार समाज की आवाज।
जी जी।
हाँ, तो मैंने कई एपिसोड देखा है, बहुत बढ़िया। आप ये बताइए कि अभी जो हालत जाति व्यवस्था को लेकर, समाज को लेकर, राजनीति को लेकर और खास तौर से जो हमारे यहाँ सफाई कर्मी है, मैं वाल्मीकि समुदाय नहीं कहता हूँ, मैं नहीं कहता, मैं नहीं कहता हूँ।
जी जी। हम्म।
और आप मेरे घर आइएगा कभी, और आप पता नहीं आप आई हैं एक दो बार, आ, हमारे कॉलेज स्टाफ काम करते हैं, इवन जो परमानेंट भी नहीं है, तो मेरे यहाँ जब आते हैं हम लोग सब काम करते हैं और इसमें कोई बड़ी बड़प्पन की बात नहीं है।
जी जी। जी जी जी।
आ, मिल के काम, मैं भी सफाई करता हूँ, लुंगी बांध के झाड़ू लगाता हूँ, क्योंकि मेरा घर बहुत बड़ा है, अकेले काम हो नहीं सकता है, और सब लोग मिल के लंच करते हैं साथ में, एक ही साथ खाना खाते हैं, खूब मारते हैं, राइट।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी जी।
लेकिन तीन पीढ़ी से हमारे यहाँ समाज, इस कॉलेज में लोग काम कर रहे हैं और आ, मैंने कई बार कहा कि बिहार से, उत्तर प्रदेश से बच्चे आते हैं, गरीब समाज से आते हैं, मैं गरीब घर का आदमी हूँ, मैं कोई अमीर आदमी नहीं हूँ, लेकिन मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बना।
जी।
लेकिन आप अपने बच्चों को यहाँ पढ़ाते हैं हिंदू कॉलेज में, आप उसको क्यों नहीं बड़े ड्रीम्स दिखला रहे हैं, बड़े सपने होने चाहिए। आ, मैं समझता हूँ कौशल पवार कि आपको इसमें इनिशिएट करना चाहिए और मैं आपके पीछे खड़ा रहूंगा हर समय।
जी सर, मैं मैं इसमें एक बात कहना चाह रही हूँ।
और एक चलानी
बेसिकली बड़े सपने क्यों दिखाए जाते हैं, कैसे दिखते हैं बड़े सपने, कैसे माँ बाप बड़ा सपना देखते हैं? सीधी सी बात है, सामाजिक जो बुनतर बनी हुई है हमारी, या जो सामाजिक चेतना जब किसी व्यक्ति के अंदर आती है, वही ना दिखाएगा बड़े सपने।
चाहिए।
आपके अंदर अगर बिल्कुल मतलब हीन भावना पहले से ही है, आप बड़े सपने कहाँ से दिखाएंगे अपने बच्चों को?
हाँ।
आप ये देखिए, हमारे दिल्ली दिल्ली के सफाई कर्मचारियों की मैं हालत बताती हूँ।
ज़ाहिर है।
ये हालत है कि बच्चा जब पैदा होता है, मैं मैं बिल्कुल एकदम मेरा हम्बल सबमिशन रहेगा, मैं जानती हूँ कि अगर लोग मुझे सुनेंगे तो इसके ऊपर बिल्कुल पूरी तरह से ऑब्जेक्शन कर सकते हैं और मैं उसको स्वीकार भी करती हूँ, लेकिन ठोस उदाहरण मैं दूंगी दिल्ली का। दिल्ली जो देश की राजधानी है, ऐसी राजधानी में वाल्मीकि समुदाय की जितने भी स्वच्छकार समाज के लोग हैं, समुदाय के लोग हैं, वो अपने बच्चे के पैदा होते ही एमसीडी में नाम लिखवा देते हैं।
जी।
उनकी किस्मत पहले से तय कर देते हैं जैसे ही बच्चा पैदा होता है।
जी।
अब आप ये बताइए मुझे, कैसे वो ये कह सकते हैं रतनलाल जी की तरह प्रोफेसर बनिए?
माओ।
कैसे कैसे सपना दिखाएंगे वो? क्या सपना दिखाएंगे? यही सपना दिखाएंगे ना कि बड़ा होके तेरे को झाड़ू लगा के एमसीडी में काम करना है। और ये ठोस है, सच्चाई है, आप इसको नकारेंगे तो नकारते रहिए। आप ये देखिए, मेरे चाचा में कैसे आई थी ये चेतना, ऐसे थोड़ी ना आई थी। कुछ कंपोनेंट होते हैं सोसाइटी, मतलब जो हमारा जो सोशल कॉन्शियसनेस होता है वो वो कई सारे कंपोनेंट से मिलकर बनता है। जैसे मेरे चाचा का एक छोटी सी घटना से हुआ था, ड्राइवर ने एड्रेस नहीं बताया। मेरे चाचा ने कहा कि अगर मैं पढ़ा लिखा होता तो मेरे को तेरे से पूछने की ज़रूरत ही नहीं थी कि बस कहाँ जाएगी। बस इतनी सी चीज़ थी और इतनी सी चीज़ में भी सिर्फ़ इतना पहली बार आया था कि मुझे अपने बच्चों को इस लायक बनाना है कि वो किसी बस में जाते हुए ड्राइवर से ये ना पूछना उनको पड़े कि बस कहाँ तक जाएगी और ये आगे कहे कि दे, दे रखे राम ने और पढ़ ले। बस इतनी सी कॉन्शियसनेस थी। अदरवाइज़ मेरे परिवार, मैं उसी सफ़ाई कर्मचारी समाज से आती हूँ।
मैं मैं आपको मैं आप मैं
कॉन्शियसनेस हमारे नहीं है, सामाजिक चेतना है ही नहीं। सामाजिक चेतना तब आएगी जब उसके अंदर या तो हमारे सोसाइटी का वो हिस्सा जो थोड़ा प्रोग्रेसिव है उस सोसाइटी में जाकर उससे बात करता हो, काम करता हो, नंबर वन। नंबर टू, कोई ऐसी घटना जो पूरे व्यक्तित्व को बदल दे। नंबर तीन, आपके पास आर्थिक संसाधन हो। सोसाइटी जो सामाजिक जो चेतना है वो आपके आर्थिक संसाधनों से भी आती है। ये तीनों कंपोनेंट अगर आपके पास नहीं है, आपके पास शिक्षित होने का कोई, आपके पास कोई शिक्षा किस चिड़िया का नाम है आपको पता ही नहीं है, कहाँ से आएगी चेतना? नहीं आ सकती। वो इतनी ही आएगी कि रोटी मिले पेट भरना है और सोना है।
मैं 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 ये उम्मीद करूँ, अम्बेडकरनामा एक फोरम है और ये ओपन है आपके लिए और सब साथियों के लिए, जिनको मैंने ऑफर दिया, एंकरिंग करना है आइए मेरे मंच पे कीजिए, जब मेरे पास पैसे होंगे तब पैसे भी दूँगा, नहीं है तो नहीं दूँगा।
जी। जी। जी जी जी।
आप मेरे लिए काम कर, हाँ
नहीं, मैं वैसे ही आ जाऊँगी, वैसे ही आ जाऊँगी मैं।
मैं ये कह रहा हूँ कि आप तकरीबन विदेशों में साठ लेक्चर दे चुकी हैं।
जी जी सिक्सटी थ्री।
हाँ हाँ, सिक्सटी थ्री लेक्चर दे चुकी हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले समय में आप पॉलिटिकल मोर्चा संभालेंगे इस मुद्दों को लेकर, और संभालना भी चाहिए, संभालना भी चाहिए, संभालना भी
हम्म। क्या क्या मैं इसमें थोड़ी एक बात जोड़ दूँ, अगर आप मुझे इजाज़त देंगे तो?
जी। जी।
हाँ, मैं राजनीतिक मोर्चे की जो बात कर रही हूँ, कर, कर रहे हैं आप, बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण सवाल है ये। और बिना राजनीति के ना तो हमें मतलब हम अपना पढ़ाई कर सकते हैं, ना ही हम किसी भी तरह का रोज़गार ले सकते हैं, ना ही हम किसी तरह की नीति निर्धारण कर सकते हैं। कोई भी चीज़ हम बिना राजनीति के नहीं करते।
अ, पूरा की जगह आपकी आवाज कट, आप रिपीट कीजिए, पूरा रिपीट कीजिए, आवाज कटी आपकी।
हमारे उठने बैठने, हमारे उठने बैठने ओढ़ने सारी राजनीति करते हैं। लेकिन हाँ, मैं ये कहना चाह रही थी कि हम जो ये बार बार जो कहते हैं, मैं मैं मेरे मेरे से जब आप सवाल पूछते हैं कि आने वाले दिनों में राजनीति का क्या रुख रहेगा, मैं इसमें बस एक ही बात कहना चाह रही हूँ। मैं मानती हूँ कि राजनीति सब कुछ तय करती है, आज तो कम से कम सब कुछ तय करती है। हमारे आप कैसे चश्मा पहनेंगे आई साइट वाला, कैसे आप इवन लिपस्टिक कौन से कंपनी की लगाएँगे, आप पहनेंगे क्या, आप ओढ़ेंगे क्या, आपके ऊपर से लेकर नीचे तक की सारी चीज़ें राजनीति तय करके देती है।
राइट।
राजनीति केवल पार्लियामेंट नहीं बनाती, पार्लियामेंट में पहुँचाने के लिए नहीं होती और ना ही सिर्फ़ विधानसभाओं में मुख्यमंत्री बनाने के लिए होती है, बल्कि राजनीति ही देश को चलाती है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि हमारी फ़ीस, किताबें सब कुछ राजनीति तय करती है।
जी। राइट।
लेकिन मेरे से जब आप अगर ये सवाल पूछते हैं कि आने वाले दिनों में क्या रहेगा, मुझे ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ मैं जिस समुदाय से आती हूँ, मैं सीधा उसी की बात कर रही हूँ कि राजनीति से पहले सामाजिक चेतना का आना बहुत ज़रूरी है। हमारे यहाँ जितने भी आप ये देखिए, यूपी में पिछली बार जो इलेक्शन था, एक एक व्यक्ति था जो एमएलए भी है आज, माननीय विधायक है, मुझे नाम मिसप्लेस हो रहा है, वो अपना कप लेके जाता था कंपेनिंग के लिए, चाय में जो चाय डाल के देता था दूसरा, उसके कप में देता था, वो पीता था, वो नीचे बैठता था और ठीक है, और वो आज विधायक है। राजनीति तो ये भी है। तो मैं बस कहना इतना ही चाह रही हूँ कि मेरा जो मेरा जो अपना आगे क्या होगा ये मैं भी नहीं जानती, और ना अभी तक तो आप यकीन अगर करेंगे, अभी तक मैंने डिसाइड नहीं किया, अभी तक मैंने डिसाइड नहीं किया।
कौशल पवार हमें लीड करेंगी। कौशल पवार करेंगी। नहीं नहीं। नहीं, ये सब ये सब बेकार का सवाल है। ये डिसाइड नहीं किया।
नहीं, लेकिन मैं ये कहना चाह रही हूँ कि मैं मैं मना नहीं कर रही, मैंने मना नहीं किया sir, let me complete, मैंने मना नहीं किया, मैंने मना नहीं किया सर।
मैं see let me let me speak I am a political man. I am सीधा मैं सीधा कहता हूँ सवाल। मैं पॉलिटिकल आदमी हूँ, पॉलिटिक्स करता हूँ, रोज करूँगा, हर दिन हर सेकंड आपसे बात कर रहा हूँ, ये पॉलिटिक्स का पार्ट है। पहले बात समझिए, हमारे लोगों में एक जो है ना, एक राजनीति को लेकर जो गिल्ट फीलिंग है, हाँ।
हम्म, हम्म।
हम नहीं राजनीति से हम दूर रहेंगे, नहीं नहीं ये वो ये सब बेकार की बात है।
नहीं नहीं सर, मैंने ये तो कहा ही नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि मैं राजनीति से दूर रहूँगी, मैं बिल्कुल नहीं कहा
आप लीड करेंगे हमें, पहले ये बोलिए। नहीं, आप सवाल का जवाब दीजिए, आप लीड करेंगी?
जी।
करेंगी?
अभी तक तो अभी तक मैंने तय नहीं किया, अगर करूँगी तो आपको अकबरनामा में सबसे पहले आके बताऊँगी कि मैं लीड करूँगी, और जिस दिन राजनीति में आऊँगी बिल्कुल एकदम खुल के आऊँगी, फिर प्रॉपर मेन पॉलिटिक्स में आऊँगी फिर, लेकिन अभी नहीं तय किया कुछ भी ऐसा।
अम्बेडकर नामा, अम्बेडकर नामा, हाँ।
अगर होगा तो अम्बेडकरनामा में सबसे पहले आके इंटरव्यू दूँगी, अगर आप इजाजत देंगे तो।
पॉलिटिक्स का चुनाव लड़ना नहीं होता है कौशल, पॉलिटिक्स का मतलब चुनाव लड़ना नहीं होता है, डिस्कोर्स पैदा करना होता है, विमर्श पैदा करना होता है।
जी। मैंने यही कहा ना सर।
आपको क्या लगता है कि किसी एमएलए एमपी से कम है आप?
नहीं, बिल्कुल सही है, आपकी बात से मैं एग्री करती हूँ, बट
जस्ट टेल मी। मैं कह रहा हूँ कि जो वैचारिक विमर्श पैदा करना होता है वो बड़ा काम होता है, वो एमएलए एमपी बनना खाली नहीं।
जी जी जी, वो तो हम कर ही रहे हैं सर। जी जी, वो तो हम कर ही रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं और करेंगे आगे।
हाँ, और हमें आप जैसे लोग चाहिए, आप हमारे लीडर बनिए, हम आपके पीछे खड़े रहेंगे, हम आपके लिए काम करेंगे। और और मैं तो सीधा कहता हूँ, I am a political man.
ये जी।
राइट? और मुझे लगता है आप लोगों को अपना पोजीशनिंग क्लियर करना चाहिए। दूसरा, सामाजिक काम तो अम्बेडकरनामा सामाजिक काम ही हो रहा है, और क्या हो रहा है? किसी से न चंदा मांग रहा हूँ, ठीक है, किसी से चंदा भी नहीं मांगा, मांगा किसी से कोई इंस्ट्रूमेंट मांगा?
बिल्कुल, बिल्कुल, मैं वही कहना चाह रही थी सर। नहीं, नहीं माँगा, बिल्कुल नहीं माँगा बिल्कुल नहीं माँगा और मुझे लगता है माँगने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अगर अ, आपके काम को देख के वो अपने आप लोग सहायता करेंगे, वो उसको छोड़ दीजिए।
तो पहले पहले आपसे मांगूँगा मैं।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं माँगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम सहायता करेंगे एक-दूसरे की, माँगने की ज़रूरत ही नहीं है।
तो आप जब विदेश जाएँगे तो अगली बार कैमरा लेके आएँगे अम्बेडकरनामा के लिए, राइट?
जी। आप मुझे पैसे दे दीजिएगा, मैं कैमरा ले आऊँगी।
<laughs>
क्योंकि विदेश जाने का मतलब ये नहीं होता कि मैं पैसे लेके आती हूँ या कोई मुझे पैसे देता है।
हाँ। नहीं, हाँ जाएँगे, मुझे पहले बोल देंगे तो वहाँ लोगों को मैं बोल दूँगा, वो कैमरा आपको दे देंगे, आप दे दीजिए।
एकदम, मैं बिल्कुल मतलब माँग के लेके आऊँगी और अपने आप लेके आपको दे दूँगी, कोई दिक्कत नहीं।
नहीं, मैं जो कह रहा हूँ, अरे आप नहीं समझे बात, हम गए नहीं है विदेश कभी, लेकिन मेरे चाहने वाले हैं।
सर असल में क्या होता है ना जी। कोई बात नहीं सर, अगली बार लेके चलेंगे आपको।
हाँ, मेरे चाहने वाले आप जहाँ जाएँगे मैं वहाँ दोस्तों को बोल दूँगा कि कौशल जी गई हैं, उनको कैमरा दे दीजिए अम्बेडकरनामा के लिए, तो आपको मिल जाएगा।
अगली बार लेके चलेंगे। जी, बिल्कुल, बिल्कुल, मिल जाएगा। नहीं अ, मैं कोशिश करूँगी।
चलिए, स्वस्थ रही मुकेश ठीक है, ठीक है।
कोशिश करूँगी मैं शेयरिंग करके मैं कैमरा ले आऊँगी, आपसे कुछ आपसे लूँगी, कुछ मैं दे दूँगी। कुछ तीसरे से ले जी, हाँ, मैं समझ जी, जी, जी।
मजाक किया था मैं, अरे डोंट वरी अबाउट दैट. हाँ, डोंट वरी, मजाक किया था, मेरा मोबाइल काफी है।
हुँ। जी। पापा को बोल दे एसी चला ले मेरे को
चलिए और मिलते हैं आपसे। और मुकेश ठीक है, बच्चे ठीक हैं?
अ, बिल्कुल ठीक है सर, एकदम ठीक है। बिल्कुल अच्छे हैं सर.
दोस्तों, एक कौशल लगातार लिखती हैं, कई किताबें हैं और बेबाक बोलती हैं, खूब भाषण देती हैं देश विदेश में, एकेडमिक लेक्चर, भाषण नहीं, एकेडमिक लेक्चर देती हैं।
Yes sir.
और मैं उनसे बहुत इंस्पायर होता हूँ और कोशिश करता हूँ कि मैं भी उनकी तरह मैं पर्चे लिखूं, मैं बोलूं, और कोशिश कर रहा हूँ। अगर लॉकडाउन खत्म होगा तो एक आध लेक्चर हम भी देंगे उन्हीं तक, उन्हीं की तरह। तो ये सब इसलिए मैंने आपको बताया है कि आने वाले पीढ़ी को कौशल के बारे में बताइए, उसको समझाइए और उसको इंस्पायर कीजिए। शुक्रिया Kaushal. Keep watching and sharing Ambedkarnama. दोस्तों, अम्बेडकरनामा एक एकेडमिक चैनल है और खूब बढ़िया, बिना रेफरेंस के बात नहीं होती है यहाँ पे। कीप वॉचिंग एंड शेयरिंग। शुक्रिया कौशल, फिर मुलाकात होगी और कुछ खास बात होगी।
Thank you. Thank you so much sir, thank you. Thank you sir.
Thank you. आधा पत्रकार मैं भी हो गया हूँ।
Thank you sir.